तो यार आपका स्वागत है हमारे Survival World के अंदर। और पिछले एपिसोड में हमने एक ट्रेडिंग हॉल बनाया था और उसी ट्रेडिंग हॉल के अंदर मैं एक ऐसे विलेजर रखने वाला हूँ जो मुझे वन एमरल्ड में सब कुछ देंगे। तो इसीलिए आज हम उस ट्रेडिंग हॉल के अंदर विलेजर ट्रांसफ़र कराने वाले हैं। तो यही है सबसे इजी और सिंपल ट्रेडिंग हॉल जो हमने पिछले एपिसोड में बिल्ड किया था। और इस ट्रेडिंग हॉल के एक कॉर्नर पर मैं एक ऐसा चेम्बर बनाने वाला हूँ जहाँ पर सिर्फ ज़ॉम्बी होंगे। तो पूरा चेम्बर तो मैंने ग्लास से बना दिया है, बस इसके अंदर ज़ॉम्बी लाने की कमी है। तो फिर अब मैं ढूँढने निकल जाता हूँ एक ज़ॉम्बी को। फिर मेरे को एक ज़ॉम्बी तो दिखता है, फिर मैं उसको धीरे-धीरे अपने बेस के पास लेकर जाता हूँ। फिर कैसे ना कैसे करके एक ज़ॉम्बी को इस चेम्बर के अंदर ले ही आता हूँ। बट मेरे को फिर से बाहर भी निकलना था, तो मैं जल्दी से पानी डाल के बाहर निकलता हूँ। और फिर फाइनली एक ज़ॉम्बी तो इसके अंदर पैक हो ही जाता है। बट जब सुबह होती है तो मैं देखता हूँ तो ज़ॉम्बी अपनी जगह से गायब थे, मतलब कि वो सूरज की रोशनी की वजह से मर गए थे। भाई मेरे को लगता है इस स्टेयर की वजह से लाइट पास हो रही थी नीचे, बट मैंने उस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया। अब इसी वजह से मेरे को पूरा फिर से लाना पड़ेगा एक ज़ॉम्बी को। फिर थोड़ी देर रात होने का वेट करने के बाद मेरे को फिर से एक ज़ॉम्बी तो मिल जाता है। फिर मैं जल्दी से उसको अपने ट्रेडिंग हॉल के पास लेकर आता हूँ और फाइनली मेरे पास एक ज़ॉम्बी तो आ जाता है। फिर मैं इस ज़ॉम्बी को बोट में डालता हूँ ताकि ये डीस्पॉन ना होए। तो अब मैं जल्दी से शीयर्स बनाता हूँ और शीयर से बहुत सारा वूल लेता हूँ, क्योंकि अब मुझे वूल से बनाने थे बहुत सारे बेड जो कि लगने वाले हैं हमारे ट्रेडिंग हॉल के अंदर विलेजर के लिए। और मेरे पास इतना सारा वूल तो आ ही गया था उन शीप्स की वजह से। फिर मैं जल्दी से बहुत सारे बेड बनाता हूँ और उनको लाइन वाइज लगाता हूँ अपने ट्रेडिंग हॉल के अंदर। और अब हमें ज़रूरत थी विलेजर्स की, और विलेजर के लिए मैंने बंदोबस्त पहले ही कर रखा था, क्योंकि भाई मैंने बहुत ही पहले जब मैंने आयरन फार्म बनाया था उसी टाइम दो विलेजर्स को कैप्चर कर ही लिया था। और उसके अंदर से ये बंदा लाइब्रेरियन बन चुका है और ये मेरे को सिल्क टच दे रहा है। फ़िलहाल तो मेरे को ज़रूरत नहीं है। और फिर मैं इन दोनों के अराउंड चारों तरफ बाउंड्री बनाता हूँ, क्योंकि अब मैं इन दोनों को एक बोट से अलग करने जा रहा था और मैं नहीं चाहता कि ये दो भाग जाएं। तो अभी मैंने पूरी बाउंड्री तो बना ली है, एक बोट वहाँ पे रखते हैं। और यार फाइनली इन दोनों को मैंने अलग तो कर दिया है और इसके अंदर से इस बंदे ने आर्मर की जॉब ले लिया लाइब्रेरियन से। और अब बारी थी इन दोनों को अपने ट्रेडिंग हॉल के अंदर शिफ्ट करने की। तो मैं अपनी वही ट्रिक का इस्तेमाल करता हूँ, the boat trick.
मतलब यार सही में बोट बहुत ही ज़्यादा धीरे चलती है, तो इसलिए मेरे को इतना धीरे तो नहीं जाना था। फिर मैं एक लीड लाता हूँ और उसको अटैच करता हूँ अपने बोट से और फिर उसको खींच के अपने ट्रेडिंग हॉल के पास ले आता हूँ इसकी हेल्प से। फिर मैं ऐसे ही करते दूसरे विलेजर को भी अपने ट्रेडिंग हॉल के अंदर ले आता हूँ और फिर दो कंपोस्टर लगाता हूँ ताकि ये लोग अपनी जॉब यहीं पर ले ही ले। तो विलेजर की सेफ्टी के लिए मैं दोनों तरफ फेंसेस लगा देता हूँ ताकि ये लोग बाहर तो ना ही जाए। और फिर मैं इन दोनों की बोट तोड़ता हूँ और आज़ाद कर देता हूँ। और फिर हमारा ट्रेडिंग हॉल कुछ ऐसा लग रहा था, बट अब मेरे को करानी थी ब्रीडिंग। तो फिर मैं अपने फार्म पे आता हूँ, बहुत सारा खाना निकालता हूँ इनकी ब्रीडिंग के लिए और फिर मैं इन सबको सारा खाना दे देता हूँ। तो इसी तरह हमारे पास तीन बंदे तो आ गए थे ट्रेडिंग हॉल के अंदर। तो अब मैं एक फार्मर को पकड़ता हूँ और उसको बोट में बिठाता हूँ, ले चलता हूँ ज़ॉम्बी के पास ताकि ये बंदा ज़ॉम्बी विलेजर बन जाए। और फिर मैं ज़ॉम्बी की बोट तोड़ता हूँ और फिर ज़ॉम्बी उस विलेजर को भी ज़ॉम्बी विलेजर बना देता है। और इसी के साथ हमारे पास एक ज़ॉम्बी विलेजर आ जाता है और फिर मैं उसको उस चेम्बर के अंदर ही बंद रखता हूँ और फिर उस बोट से ज़ॉम्बी को मारता हूँ क्योंकि हमें कोई ज़ॉम्बी की ज़रूरत ही नहीं है। गाइस अब आप देखो, मतलब ये विलेजर मेरे को बिल्कुल भी ट्रेड तो सस्ती कर ही नहीं रहा है, बट अब ये मेरे को बहुत ही ज़्यादा सस्ते में देने वाला है। जब मैं उस विलेजर को क्योर करूँगा तो क्योर करने के लिए मेरे को पोशंस चाहिए थे, ब्लेज रॉड चाहिए थे, तो इसलिए मैं आ गया अपने नेदर के अंदर। और फोर्ट्रेस में आके मैंने थोड़ी ब्लेज मारी क्योंकि मेरे को अभी बहुत सारी ब्लेज रॉड तो चाहिए ही थी। और फिर आगे आके मेरे को बहुत सारा नेदर वॉट भी मिला। वैसे मेरे को पिछली बार भी मिल रखा है, बट फिर भी मैं और ले लेता हूँ। फिर मुझे फोर्ट्रेस के अंदर एक चेस्ट मिलती है, चेस्ट के अंदर एक गोल्डन हॉर्स आर्मर होता है और फिर एक और चेस्ट मिलती है और उसके अंदर आयरन हॉर्स आर्मर और एक सैडल होती है। तो अब मैं आ गया था ब्लेज रॉड लेकर उस ब्लेज से। फिर मैं जल्दी से एक ब्रूइंग स्टैंड बनाता हूँ, उसको प्लेस करता हूँ क्योंकि अब मेरे को बनाने थे बहुत सारी पोशंस। और पोशन के लिए मुझे बनाना था फर्मेंटेड स्पाइडर आई और उसका सारा सामान मेरी चेस्ट के अंदर तो था ही, तो मैं जल्दी से एक फर्मेंटेड स्पाइडर आई बना लेता हूँ और फिर बहुत सारी बॉटल बना के फर्मेंटेड स्पाइडर आई के साथ रिएक्शन करता हूँ और वहाँ से मिल जाता है मेरे को वीकनेस का पोशन। बट यार अब मेरे को बनाना था एक स्प्लैश पोशन और स्प्लैश पोशन बनाने के लिए मेरे को चाहिए था बहुत सारा गन पाउडर। और फिर गन पाउडर से रिएक्शन करवाता हूँ अपने वीकनेस के पोशन को। और मुझे पता है स्प्लैश पोशन बनने ही वाला है, बट अभी मेरे को एक और इम्पोर्टेंट काम करना था जो कि थे यार गोल्डन एप्पल। मेरे को बहुत सारे गोल्डन एप्पल भी चाहिए थे, तो मैं भाई बहुत सारा जो मेरे पास गोल्ड पड़ा था उसको स्मेल्टिंग के लिए डालता हूँ। और मेरे पे काफ़ी सारे एप्पल्स भी थे और उनसे बना लेता हूँ मैं बहुत सारे गोल्डन एप्पल। तीन ही बने बट और भी बनी जाएंगे। फिर मैं आता हूँ अपने ज़ॉम्बी विलेजर के पास, उसको जल्दी से एक वीकनेस का पोशन मारता हूँ और फिर एक गोल्डन एप्पल देता हूँ ताकि ये जल्दी से क्योर हो जाए।
यार जब तक वो बंदा क्योर होता है तब तक मैं अपने चेस्ट प्लेट में एन्चेंटमेंट लगा लेता हूँ अपने एन्चेंटिंग टेबल से, क्योंकि अभी तक मेरी चेस्ट प्लेट के अंदर एन्चेंटमेंट तो थी ही नहीं। तो फिर मैं देखता हूँ उसकी एन्चेंटमेंट, तो फिर मेरे को फायर प्रोटेक्शन मिल रही थी, बट यार मेरे को फायर प्रोटेक्शन तो चाहिए ही नहीं थी, तो फिर इसलिए मैं प्रोटेक्शन टू ले लेता हूँ, क्योंकि मुझे प्रोटेक्शन फोर का तो आर्मर बनाना ही है कैसे भी। और तब तक मैं हमारा विलेजर भी क्योर हो ही जाता है। देख सकते हो फार्मर की जॉब ले ली है इसने। और फिर यार जैसा कि आप देख ही सकते हो इस बंदे ने मेरे को थोड़ा तो कम किया है एमरल्ड्स के मामले में। तो फिर मैं अपने ट्रेडिंग हॉल के बाहर भी बहुत सारे बेड लगा देता हूँ, क्योंकि अभी मेरे को चाहिए थे बहुत सारे विलेजर्स अपने ट्रेडिंग हॉल के अंदर। बट यार मेरे को इन विलेजर्स से और भी सस्ते में माल चाहिए ही था, तो इसलिए मैं एक और ज़ॉम्बी को रात को बुलाता हूँ और फिर उसी फार्मर को फिर से उस ज़ॉम्बी में कन्वर्ट करता हूँ, ज़ॉम्बी विलेजर में। और फिर एक ज़ॉम्बी तो आ जाता है इस फार्मर के पास और फिर इसको बना देता है ज़ॉम्बी विलेजर। फिर मैं उस ज़ॉम्बी को मार देता हूँ, हमें ज़ॉम्बी की ज़रूरत तो नहीं थी। और फिर क्योर करता हूँ अपने विलेजर को। और फिर थोड़ी देर में ये ज़ॉम्बी विलेजर कन्वर्ट हो जाता है विलेजर के अंदर। और फिर मैं विलेजर के ट्रेड्स देखता हूँ, तो यार मेरे को थोड़े से कम तो और नज़र आ रहे थे। तो इससे पता चलता है हमें बहुत टाइम लगने वाला है इन विलेजर्स को वन Emrald Villager बनाने में।
तो मैं
कुछ दिनों तक वही प्रोसेस करता हूँ ज़ॉम्बी विलेजर वाला, और फिर मेरे को थोड़ा कम तो ये लोग देने लगते हैं। और मैं इन लोगों को वन Emrald Villager बना दूंगा, ऑफलाइन ही बना लेंगे क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। बट ट्रस्ट मी यार, हमारा बिल्कुल भी एमरल्ड वेस्ट नहीं होगा, हमें इन्हें ज़ॉम्बी विलेजर से विलेजर में कन्वर्ट करना है।
बस हाँ।
वैसे क्या आपको ये ट्रिक पता थी? अगर पता हो तो let me know in the comment section. क्या आपने ये ट्रिक कभी यूज़ की अपने वर्ल्ड के अंदर? तो वीडियो यहाँ तक देखी है तो पसंद तो आई गई होगी, अगर आई है तो do like the video and make sure to subscribe. And आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।